अलो फ्रेंट्स, स्वागे था आपके अपने यूटूब चैनल गाइट से ओफिशल में आपका यूनिफर्म सर्विसेज में डेंटल पॉइंट का क्या इंपोर्टन से वो बात करेंगे इस वीडियो में कि किस तरीके से दानत का पॉइंट की वज़े से भी यूनिफर्म पह कैसे होता है, कौन-कौन सी बातें यहां ध्यान रखनी है, औरल हाइजीन जो है वो आपका प्रॉपर होना चाहिए, तो डेंटल पॉइंट्स 14 लास्ट एंड यह आपको डेटेल मेडिकल एग्जामेशन में पॉइंट हो लिए, री मेडिकल हुआ, री मेडिकल में एग्ज पॉइंट लिख देता है, लेकिन डेटेल मेडिकल अफसर को इतना टाइम नहीं होता, तो वो जो पॉइंट है कि 14 से कम है, पॉइंट बना दिया, स्पासलिस का उपिनियन लिया जाएगा, स्पासलिस उसको चेक करेंगे, और वहां पर आपके डेंटल पॉइंट यह दिद से ज़्यादा आर्टिफिशल डेंट से तो ही आप अनफिट हैं, अब इसको देखिए, यह है मिड लाइन जो आप देख रहे हैं, मिड लाइन, यहां पर हम काउंट ऐसे करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 जो है वो उसको या यह कहें कि 3rd molar या wisdom tooth कुछ लोगों में develop नहीं होत होता है, पुछ में partly develop होता है, तो यहां पर अभी हम देखेंगे कि जिनको पूरा 16 है, यानि कि 8 आपर जो one side, 8, another side, तो 8 और 8 कितना होगे, 16, अब 16 उपर है और 16 ही उसका combination नीचे, तो कुछ चीजें देखिए आपको समझनी है, जैसे contact, दात से दात का contact, sound teeth, अब दात तो है, लेकिन वो sound नहीं है, बचपन में टोट लग गया था, उसकी वज़े से आधा तूट गया यहां से, तो वो count नहीं होगा, उसका point नहीं मिलेगा, या जिसको कहते हैं कि दात में cavity होगे, cavity होगे, तो आप फिलिंग कर वा ले, properly filled teeth का number आपको मिल जाएग तो यहां हम देखते हैं कि देखे, central incisor, lateral incisor, तीसरा है के-9, फिर चोथा और पांचवा है premolar, पूर्थ, यानि first premolar और second premolar, उसके बाद में छे नंबर का जो दात है, वो है first molar, फिर second molar, और last है third molar या wisdom अब इनका contact इसके नीचे वाले दरफ के साथ, बना चाहिए नीचे वाले जबड़े के साथ यही contact नहीं होगा, तो आपको point नहीं मिलेगा combination, healthy teeth, यह सब चीजें आपको ध्यान रखनी है, अब number कैसे, 22 dental point कैसे होंगे, जो properly, जिसको कहते हैं कि यह healthy teeth है, जिसका पूरा, उसका dental point 22 होता है, कई बार क्या होता है कि आप लोग medical जब हो रहा होता है, उस time पर medical doctor pencil से लिख रहा है, वो आप देख लेते हैं, और घबरा जाते हैं, कि मेरा दात तो 32 है, लेकिन 22 ही कैसे लिखा, और यदि किसे ने एक दो implant करवा हुआ होता है, तो वो तो और ज incisor, canine, और फस्ट और सेकंड प्री molar जो है, ये पांस तात हो गए, तो इनके पांच नंबर इनके मिलते हैं, और जो molar जो है, उनके molar के मिलते हैं, हमें एक molar के दो नंबर पर छे ये हो गए, तो एक side का कितना हो गया, पांच और 6, 11, 11 ही दूसरी side का हो गया, 11 और 11 ये हो ग placebo is, आप ये 22 आपको नीचे के नहीं count करने, आप उपर के 22 कांच केंजी, पहले आप उपर के 22 कांट करने के बाद ये देखना है, ये नीचे उसका जोड़ा बन रहा है या नहीं बन रहा है, या नहीं बन तेक, गलती आप लोग अक्सर करते हैं, वो गलती भी आपको बता देंगी कि अधिड मेडिकल में पॉइंट मिल गया उसके बाद तो आपको टाइम नहीं मिले गया दिस पीफ की बात करें तो क्या है ससी जीडी हो या सीप्यो एसाई हो उससे पहले ही बहुत तरह कैंडिडेट क्या होता है कि अपने लेवल पर ही ट्रीटमेंट करवा लेते हैं बिना यह जाने कि मेरे तो डेंटल पॉइंट है पूरे मपास हो रहा हूं उसके बावजूद भी ट् साइड के तीन मोलर जो है वो मिसिंग है तो कितने कट हो गए अब यहां पर तीन प्रॉप मिसिंग है तो यह तो है हो गया साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा, अंद्रा, सोला, क्या सोला डेंटल पॉइंट हो जाएगा अब फॉर्सेज में जब मेडिकल होता है तो उस सिती में यह जो है डेंटल पॉइंट आपको तभी मिलेगा जब आपका इसका, अब यह नहीं है, क्या यह है इसका नीचे वाला जोड़ा नहीं है, चलिए आपको दूसरे डाइग्राम से बता देते हैं कि आपका सफोज केजिए कि जो साकंड मोलर है वो नहीं है अपर जाओ और अनुदर साइड का थार्ड मोलर या विजनम टूथ जो है वो फुली डेवलप नहीं है तो और नीचे आप देखते हैं कि एक थार्ड मोलर नहीं है, अब नहीं है तो देखिए दो इसका कट गया और दो इसका भी कट गया तो और एक आपका नीचे वाले जबडे में फॉस्ट मोलर नहीं है तो इसका भी डो काट दीजिए च्छै काट दीजिए काउंट कहां से करें दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा चौदा यानिकि आपके चौद अब आप लोग क्या कलती कर बैठते हैं कि यहां पर ब्रीज लगवा लेते हैं तो ब्रीज में क्या होगा कि ब्रीज में आपके दो आजू आजू के दांत हैं उनको भी कावर किया जाता है ऐसा तो ब्रीज बनेगा नहीं तो उस तिती में क्या होगा कि जब ब्रीज बनव तो इसको भी artificial मान लिया इसको भी artificial मान लिया यानि कि दो और एक तीन तीन और कट कर दिये तीन और कट कर दिये वो क्या हुआ कि 14 से कब हो गया तो bridge उसे स्थिति में लगवाएं कि पहले एक अच्छे dentist से आप साफर करें उनको यह पूछें कि मेरा यदि dental point चावदा हो रहा है तो मुझे क्या करना चाहिए और यदि यहां पर आपको करवाना है तो implant करवाई है जिसमें 3-4 महीने का time लग जाता है कि पहले आपके मसूडे में एक screw fit किया जाता है और फिर उस screw पे एक दांत पे कस दिया जाता है तो उसको detect करना बड़ा मुश्किल है वो detect उसी स्थिति में होगा जब दांत का x-ray का लिए जागा अलांकि आपने bridge करवाया हुआ है तो उस bridge का भी x-ray होता है कि bridge के नीचे दांत सही है क्या दूसरी बात यदि आपका दांत उपर से इसको कहते हैं कि खरण हो रखा है उसका तो उसमें filling करवा लें दूसरी बात कि यदि जादा खरण हो रखा है तो उस पे crown करवा लें क्योंकि यदि जड़ें उसकी मौझूद हैं तो भी आपको दांत का point मिल जाएगा तो इन सब कीजों का विशेश रूप से ध्यान रखना है कि दांत की वज़े से आपका वर्दी का सपना नहीं टूप जाए कई बार हमने देखा कि dental point कितना हुआ 13 चाहिए कितना 14 अब देखे मेडिकल गाइडलाइन को चेंज करने का तो अर्देश नहीं दिए सकते हैं कहीं ऐसा हो कि आपको बिना अधात का एक्सरे के वे अन्फिट कर दिया हो तो हाइकोड उसमें कर सकते हैं कि आप एक्सरे कीजिए एक्सरे करके दी डेन्ट्रोपॉइंट हो रहा है पूर